दोस्तों दुनिया की नजरों से दूर मलाइका रोडा और अर्जुनकपूर इस वक्त पैरिस में अपनी चुट्टिया मना रहे हैं अर्जुनकपूर अपनी लेडी लव मलाइका के साथ पैरिस में अपना बर्दे सलिब्रेट करने गए हैं ये वकेशन दोनों के लिए इसलिए भी खास है क्योंकि अरजुन का पूर 26 जून को अपना 37 बर्दे सेलिबरेट करेंगे। बर्दे सेलिबरेशन से पहले दोनों सितारों का जश्न शिरूब हो चुका है जिसकी गवाहें दोनों सितारों की वकेशन की फोटोस हैं। जी हां दोस्तों मलाइका अरजुन दोनों इस वक्त पैरिस में काफे इंजॉई कर रहे हैं और एक दूसरे के साथ क्वैलिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं। इन फोटोस में अरजुन कपूर और मलाइका रोडा आपको एक साथ क्वैलिटी टाइम बिताते नजर आ रहे होंगे। अरजुन कपूर ने इंस्टाग्राम पर कई फोटोस को शेर किया है। इन फोटोस में से एक फोटो में मलाइका रोडा रिस्टॉंट के अंदर बैठी नजर आ रहे हैं। इस फोटो में अक्टरेस रिवीलिंग ड्रेस के साथ कैप लगाए हुए नजर आ रहे हैं। फोटो पर मलाइका की अर्जुनकपूर ने तारीफे भी की हैं। वोटो को शेयर कर फैंस को यह बता दिया है कि दोनों उस वक्त काफी नम्मीद OH के रहे हैं इसके साथ हिंपट क्यून का ठmarkets काफी परिशन काकी हिया है क्योंकि 26 जून को अर्जुन कपूर अपना बोदे सेलिबरेट करेंगे। ऐसे में मलाइका अपने बॉइफ्रेंड का बोदे मनाने के लिए मुंबई से 23 जून को देर रात पारिस के लिए निकल गई थी जब उनका एरपॉर्ट का विजियो भी वाइरल हुआ था। दोनों एक साथ हमेशा ही काफी अच्छे लगते हैं और बताया जा रहा है कि दोनों अपने रिष्टे को बहुत जल्द एक नाम भी देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों रिपोर्ट्स की माने तो मलाइका और अर्जुन आने वाले 2023 में शादी के बंदन में बनने वाले हैं। इतन के बावजूद दोनों एक दूसरे की प्यार में डूबे हुए नजर आही जाते हैं। अगर आपने अभी तक फिल्म बीट को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उससे भी लाइक बॉले बोटो टीवी से जूरी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्म बीट